Hello friends, competitors academy channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों Rajasthan ki paintings के बारे में, और दोस्तों इसमें हम specially Mewar style of painting की बात करेंगे। दोस्तों मेवाड़ के अलावा और भी कई सारी स्टाइल की paintings है, बट दोस्तों आज के वीडियो में फोकस होगा mewar style of painting के ऊपर। वीडियो में आगे बढ़ें दोस्तों उससे पहले बताना चाहता हूँ कि trade learner sorry competitors academy channel और R S Hindi and English medium channel को अगर आपने नहीं ज्वाइन किया है तो उसको जाकर के ज्वाइन कर लीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और R S Hindi and English medium channel पर आपको बहुत सारे ये पीडीएफ से मिल जाएंगे दोस्तों, जो मॉडल टेस्ट पेपर्स हैं और दोस्तों बहुत सारे नोट्स हैं दोस्तों जो इंग्लिश मीडियम से रिलेटेड है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए, काफ़ी सारी important books और दोस्तों competitors academy का ras मटेरियल भी मिल जाएगा आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो लिंक ज़रूर चेक कर लीजिएगा दोस्तों। इंस्टा मोजो वेबसाइट पर जाकर के आप competitors academy के जो नोट्स हैं उनको बाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों डिस्कशन शुरू करते हैं। डिस्कशन में आगे बढ़े दोस्तों उससे पहले मैं बता देता हूं कि competitors academy की दोस्तों काफ़ी सारी वीडियोस आ चुकी है ras mains exam को लेकर के। तो ये ras mains exam की वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो रेगुलर सीरीज़ चल रही है और इसको आप देख सकते हैं दोस्तों। ये प्लेलिस्ट है आर rajasthan gk और ras mains exam 2021 की। इन दोनों प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको क्रोनोलॉजिकली जो है दोस्तों ये बिल्कुल सिक्वेंशियली मिल जाएगी दोस्तों। सारी वीडियोस हैं दोस्तों जिसमें हर एक पेपर का एनालिसिस बताया हुआ है 2013, 2016, 2018 के प्रीवियस ईयर के पेपर्स का प्रॉपर एनालिसिस है, हर एक टॉपिक वाइज सब्जेक्ट वाइज है बिल्कुल, जैसा कि चाहे ज्योग्राफी हो चाहे पॉलिटिकल सिस्टम हो, हर एक को कवर कवर अप किया गया है। तो चलिए दोस्तों अभी तो डिस्कशन को शुरू करते हैं और जानते हैं paintings के बारे में कुछ बेसिक बातें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे Rajasthan की जो paintings थी दोस्तों उस वक्त पे जो है अगर देखा जाए तो मेवाड़ के शासनकाल में जो है दोस्तों जब मेवाड़ की रियासत थी तब जो है ज़्यादा painting जो है पॉपुलर हुई थी, ठीक है। तो मेवाड़ में जो है अगर यहाँ पे देखा जाए तो चार चार तरीके की painting स्टाइल थी, ठीक है। पूरे Rajasthan की बात की जा रही है यहाँ पे। पहली थी मेवाड़ स्कूल ऑफ स्टाइल जिसमें आती है चावड़, चावड़ के अलावा आती है देवगढ़, देवगढ़ के अलावा आती है नाथद्वारा, ठीक है। तो ये तीन जो है दोस्तों आज हम पढ़ेंगे मेवाड़ के स्कूल में। मेवाड़ के स्कूल के अलावा जो है मारवाड़ का स्कूल भी था, काफ़ी फेमस था मारवाड़ का स्कूल। मारवाड़ के अलावा देखे तो ढूंढाड़ स्कूल भी था। ढूंढाड़ स्कूल भी जो है दोस्तों देख सकते हो आप, ये जयपुर, अलवर।
उनियारा और शेखावटी रीजन में ढूंढाड़ स्कूल था, ठीक है। मारवाड़ स्कूल था जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़, अजमेर, नागौर और जैसलमेर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, कई सारे तरीके की जो है दोस्तों आप painting स्टाइल को देख सकते हो यहाँ पे। तो हाड़ौती स्कूल की भी painting स्टाइल है दोस्तों, और ये काफ़ी पॉपुलर है दोस्तों। जो हाड़ौती वाली है ना, ये बहुत पॉपुलर है। जिनके ऊपर अंडरलाइन लगा हुआ है दोस्तों वो सारी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ढूंढाड़ में जाओगे तो जयपुर की और उनियारा की ज़्यादा पॉपुलर है, और हाड़ौती में जाओगे तो कोटा बूंदी, स्पेशली बूंदी की ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक है, painting स्टाइल। मारवाड़ की बात की जाए तो दोस्तों किशनगढ़ की painting स्टाइल जो है ज़्यादा पॉपुलर है दोस्तों। यहाँ से जो है RPSC जो है दोस्तों, RPSC RAS के प्रीलिम्स प्लस मेंस में जो है दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन पूछना पसंद करती है। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसके अलावा जितने भी अदर दोस्तों जो दूसरे government exams है Rajasthan के दोस्तों, वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी दोस्तों आप इस पूरी वीडियो को जो है देखिए। इसके अलावा जितनी भी वीडियोस बनाई जा रही है दोस्तों Rajasthan के gk को लेकर के अब तक में जितनी भी कवर अप की गई है उन सब में भी जो है काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी है क्वेश्चन आने की डिफरेंट डिफरेंट government exams में। चलिए अभी मेवाड़ स्कूल ऑफ painting की बात करते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है, फर्स्ट पॉइंट है कि in the year 1260 AD during the reign of Rawal Tej Singh a book named Shravan Pratikraman Sutra Churni was painted. तो दोस्तों एक बात ध्यान रखना कि यहाँ पे जो है एक बात कही गई थी यहाँ पे कि ये जो painting की स्टाइल्स थी दोस्तों, ये painting की स्टाइल्स जो है Rajasthan में सबसे पहले स्टार्टिंग जो की गई थी वो जैन जो मॉन्क्स थे दोस्तों उनके द्वारा की गई थी। तो Jains, the Jains were the first to draw pictures on the paper and to write in the regional languages, ठीक है। तो सबसे पहले जो है जैन महाराज जितने भी होते थे, जो भी जैन मॉन्क्स होते थे, उन्होंने जो है painting करना जो है शुरुआत की थी Rajasthan में। ये Rajasthan में painting की जब शुरुआत होती है दोस्तों, ये तो ये बिल्कुल बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें हैं दोस्तों जो दी गई हैं यहाँ पे, बेसिक बातें की गई हैं, लेकिन हमारे लिए जो है दोस्तों ये इतनी काम की नहीं है, इसलिए मैंने जो है इसको स्किप कर दिया है, ठीक है। सेक्शन को आप पीछे के पोर्शन को जो है वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो चाहो तो, ठीक है। यहाँ पे पर्पस जो है मेवाड़ की painting स्टाइल को जो है समझाना है। तो 1216 का टाइम चल रहा था, 1260 एडी का।
उस वक्त पे जो है दोस्तों ये रावल तेज सिंह जो थे उनके द्वारा ये जो बुक थी श्रवण प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, उसको पेंट करवाया गया था, ठीक है। तो पूरी की पूरी किताब थी दोस्तों ये, इस तरह से कोई किताब थी, उस किताब में जो है काफ़ी सारे चित्र होंगे और ये, ये या फिर श्लोक लिखे हुए होंगे, उसको पूरी तरह से पेंट करवाया गया था दोस्तों इनके द्वारा, ठीक है, रावल तेज सिंह के द्वारा। In the year 1423 AD during the reign of Mokal a book named Supra Suprashvanth Charitra, ठीक है, सुप्रशवंत चरित्र नाम से एक किताब थी and it was painted in Delwara, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे Maharana Kumbha also contributed in the painting of Mewar. ये जो भी बात की जा रही है दोस्तों ये ऑलरेडी हम मेवाड़ के इतिहास के टाइम पे कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो मेवाड़ का इतिहास जो है दोस्तों आप जा कर के पढ़ लीजिए, ठीक है। वो आप दोस्तों हमारे चैनल पे जो है ऑलरेडी वीडियोस बनी हुई है मेवाड़ की जितनी भी हिस्ट्री है उसको लेकर के, तो उसको उसमें भी दोस्तों इन चीज़ों का इम्पोर्टेंट बातों का जो है दोस्तों जिक्र किया गया था, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसके अलावा तो मेवाड़ की जो painting स्टाइल है उसमें कुछ सब क्लासेस भी हैं दोस्तों। ये सब क्लासेस क्या होती है? सब क्लासेस जो होती है मतलब मेवाड़ जो है दोस्तों एक अम्ब्रेला है अगर, तो अम्ब्रेला के अंडर में छोटी-छोटी टाइप की बहुत सारी स्टाइल से पनप गई थी, इसलिए जो है इनको सब क्लासेस बोला जा रहा है, क्योंकि इनमें ज़्यादातर गुण जो है मेवाड़ स्कूल ऑफ painting के देखने को मिलते हैं। तो चावंड, चावंड नाम से एक प्लेस था दोस्तों, चावंड बोलते हैं hindi में तो इस तरह से, तो चावंड नाम से जो है ये प्लेस पे एक चावंड स्टाइल जो है उसका ओरिजिन हुआ था और ये महाराणा प्रताप के टाइम पे हुआ था दोस्तों। तो यहाँ पे during the reign of Maharana Pratap the independent development of the Mewar school of painting started from Chavand, ठीक है। चावंड नाम से प्लेस से जो है मेवाड़ की ये एक सब क्लास की painting का जो है की शुरुआत हुई थी, ठीक है। At the time the pictures of Dhola Maru were painted. At that time the pictures of Dhola Maru were painted and presently there are kept in the National Museum Delhi, ठीक है। तो ये जो ढोला मारू की paintings थी उस वक्त की, उनको जो है आज सेव करके जो है दिल्ली के नेशनल म्यूज़ियम में जो है रखा गया है। इसका नाम क्या है? ढोला मारू painting है, ठीक है। तो ढोला मारू painting किससे एसोसिएटेड है? तो चावंड स्टाइल की जो painting है, ठीक है, उससे एसोसिएटेड है, ठीक है। C H A V W A N D Chavand style की जो भी painting है इससे एसोसिएटेड है यहाँ पे ढोला मारू painting, ठीक है। During the reign of, during the reign of Maharana Amar Singh the development of the art of painting was preceded fastly, ठीक है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट किंग होते हैं जिनके टाइम पे जो है मेवाड़ की painting का बड़ा विकास हुआ था। तो उन जो वो जो किंग थे उनका नाम था महाराणा अमर सिंह, ठीक है। तो during the reign of Maharana Amar Singh the development of this art of painting was proceeded fastly. A painter named Nasruddin, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मैं बता रहा हूँ, ये ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में, ठीक है। Nasruddin painted Ragmala in sixteen one zero A D which is now kept in the museum of Baroda, ठीक है। तो रागमाला नाम से जो है painting बनाई गई थी ये नसरुद्दीन के द्वारा, और इस इसको जो है बड़ौदा के म्यूज़ियम में रखा गया है, ठीक है। Later on Barahmasa was painted which is now kept in the Saraswati Bhavan library Udaipur. तो सरस्वती भवन लाइब्रेरी नाम से जो है उदयपुर में, उसमें जो है बारह मासा नाम से जो है बनाई गई painting जो थी उसको रखा गया है, ठीक है। तो ये सब का विकास हुआ था महाराणा अमर सिंह के टाइम पे, ये बात का ध्यान रखना। ये यहाँ पे साइड में भी स्टार लगा करके बताया हुआ है। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों ras के प्री मेंस सब जगह आते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। और भी जो भी Rajasthan के government exams है वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंस है, और स्पेशली Rajasthan के paintings की तो बहुत ज़्यादा आती है, एक दो क्वेश्चन हर पेपर में आने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो the reign of Maharana Jagat Singh is called the golden period of the Mewar school of painting. तो सबसे इम्पोर्टेंट जो टाइम बताया जाता है वो है रेन ऑफ महाराणा जगत सिंह। तो महाराणा जगत सिंह के टाइम पे जो है is called the golden period of the Mewar school of painting. इसको जो है गोल्डन पीरियड बोलते हैं मेवाड़ स्कूल ऑफ painting का। जगत सिंह कंस्ट्रक्टेड द चित्रों की।
ओबारी, चित्रों की ओबारी नाम से जो है इन्होंने कंस्ट्रक्ट की थी एक painting, ठीक है। जगत सिंह ये उस वक्त के राजा थे और जगत सिंह के टाइम पे जो है सबसे ज़्यादा paintings बनाई गई थी। तो गोल्डन पीरियड भी बोला जाता है इसको, golden period of the Mewar school of painting. तो जगत सिंह कंस्ट्रक्टेड द चित्रों की ओबड़ी, that means the hut of artist, which is also called तस्वीरों, तस्वीरों रो कर कारखानों, ठीक है, तस्वीरों रो कारखानों नाम से जो है इन्होंने एक और painting बनाई थी, ठीक है। तो ये चित्रों की ओबड़ी, that means the hut of artist, which is also called तस्वीरों रो कारखानों। तो also in this time a painter named Sahibuddin painted the individual pictures of Maharanas, ठीक है। तो also in this time a painter named Sahibuddin, Sahibuddin नाम है इसका, शहीबुद्दीन hindi में ये सहीबुद्दीन नाम से है, ठीक है। Painted the individual pictures of Maharana, ठीक है, महाराणा के इंडिविजुअल पिक्चर्स को भी बनाया था शहीबुद्दीन के द्वारा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। और इसके अलावा during the reign of Maharana Sangram Singh द्वितीय, ठीक है। अब ये देखो अलग अलग राजा हैं, अलग अलग राजा के टाइम पे अलग अलग paintings हैं, देखिए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। The books named Kalila Damna and Mulla Do Pyaza के लतीफ़े वर पेंटेड, ठीक है। मुल्ला दो प्याजा के लतीफ़े और ये कलीला दम्मा दमना नाम से जो है दो बुक्स थी, उनको भी पेंट कराया गया था महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय के टाइम पे, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग राजाओं के टाइम पे अलग अलग paintings बनवाई गई थी, ठीक है। अब देखो during the reign of Maharana Jagat Singh द्वितीय, अब यहाँ पे जो है बात आ रही है महाराणा जगत सिंह द्वितीय के को लेकर के। तो during the reign of Maharana Jagat Singh द्वितीय, a painter name Nuruddin, painter named Nuruddin painted the picture of Maharana Jagat Singh द्वितीय, ठीक है। तो महाराणा जगत सिंह द्वितीय के द्वारा जो है, तो आप यहाँ पे समझ सकते हो कि महाराणा जगत सिंह द्वितीय के टाइम पे जो है ये एक पेंटर था नूरुद्दीन। नूरुद्दीन के द्वारा जो है ये महाराणा जगत सिंह द्वितीय की पिक्चर को भी पेंट किया गया था, ठीक है। तो काफ़ी फेमस painting थी दोस्तों ये। और इस तरह से जो है कई सारे कार्य जो है मेवाड़ painting स्टाइल के दौरान जो है किए गए थे। तो ये चावड़ स्टाइल ऑफ painting होती थी यहाँ पे। So therefore in the Chavad sub class following were the features. तो चावड़ जो स्टाइल की painting होती है तो चावड़ सब क्लास में जो है फॉलोइंग वर द फीचर, तो कुछ फीचर्स होते हैं यहाँ पे। तो ये पहला फीचर ध्यान रखना, ये क्वेश्चन ज़रूर आपसे पूछा जा सकता है दो से पाँच मार्क्स में, ठीक है, ठीक है, टू टू फाइव मार्कर क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है, ये आते हैं, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन ras के मेंस एग्जाम में। तो यहाँ पे चावड़ की सब क्लास के जो है कुछ फीचर्स हैं यहाँ पे। तो, तो थ्री डायमेंशनल इफेक्ट होता है यहाँ पे in the pictures of hunting, ठीक है। तो यहाँ पे एक तो थ्री डायमेंशनल इफेक्ट देखने को मिलता है जो भी पिक्चर होती है हंटिंग की उसमें। इसके अलावा कदम्ब ट्री की बात करें तो Kadamba tree is more highlighted in the painting, ठीक है, कदम्ब ट्री को बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है क्योंकि देखिए दोस्तों जहाँ पे महाराणा प्रताप रुके हुए थे चावड़ नाम से जगह पे, वहाँ पे कदम्ब ट्री बहुत पाए जाते थे, मतलब ये स्पेशली उदयपुर के रीजन में मिलते, तो कदम्ब ट्री जो है इस painting स्टाइल में भी जो है हाईलाइट किए जाते हैं। इसके अलावा थ्री डी इफेक्ट भी देखने को मिलता है पिक्चर में। इसके अलावा there was supremacy of red colour, ठीक है, रेड कलर की बहुत ज़्यादा अधीनता होती है दोस्तों, बहुत ज़्यादा रेड कलर देखने को मिलता है। And other painters of this art were Manohar and Kriparam. तो ये मैंने hindi में भी लिखा हुआ है, मनोहर एंड कृपाराम। ये मनोहर और कृपाराम जो है दोस्तों ये भी दो ऐसे पेंटर थे जो कि ये चावड़ स्टाइल ऑफ painting से एसोसिएटेड थे। आप इस पूरी बात को समझ पा रहे होंगे कि किस तरह से जो है mewar style of painting के अंडर में जो सब क्लास है चावड़ स्टाइल ऑफ painting है वो पॉपुलर हुई और उसके ये इम्पोर्टेंट फीचर्स थे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा देवगढ़ सब स्टाइल के बारे में। तो देवगढ़ सब क्लास जो है ये भी मेवाड़ स्टाइल के अंडर में ही आती है दोस्तों, लेकिन ये है कि अलग छोटी सी जो है ठिकाना टाइप से कुछ रियासत वियासत थी, तो इसलिए जो है इसकी अपनी इम्पोर्टेंस थी। तो वहाँ पे देवगढ़ नाम से जो है सब क्लास की एक painting स्टाइल जो है पनप गई थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, in the year 1680 AD Maharana Jai Singh allotted the Deogarh ठिकाना। तो महाराणा जय सिंह ने क्या है अलोकेट किया था देवगढ़ ठिकाना टू।
द्वारिका दास चुंडावत, ठीक है, टू द्वारिका दास चुंडावत को जो है अलॉट किया गया था यहाँ पे ठिकाना, ठीक है, देवगढ़ ठिकाना अलॉट किया गया था द्वारिका दास चुंडावत को, ठीक है, महाराणा जय सिंह के टाइम पे in the year 1680 AD Maharana Jai Singh allotted the Deogarh Thikana to Dwarika Das Chundawat and there were 16 thikanas in Mewar. तो यहाँ पे जो है 16 तरीके के ठिकाने हुआ करते थे, ठीक है, तो 16 तरीके के ठिकाने थे। देखिए ये ठिकाने वाली जगहों पे जाकर के जो है painting स्टाइल पनप की थी। ये समझ रहे हो ना कि 16 ठिकाने थे मेवाड़ में, उनमें से एक था ये देवगढ़ का ठिकाना। तो देवगढ़ के ठिकाने में जो है दोस्तों ये जो 1680 एडी में जो महाराणा जय सिंह थे उन्होंने अलॉट किया था देवगढ़ ठिकाना जो है ये द्वारिका दास चुंडावत को, और इन चुंडावतों के अंडर में जो है ये painting स्टाइल ही डेवलप हुई थी, ठीक है। तो यही बात कहना चाहा है यहाँ पे। तो चुंडावत वर गिवन फोर ठिकानाज नेमली सलूम्बर, इसमें अमेठ, बेगू और देवगढ़। तो ये जो है चार जो है ठिकाने दिए गए थे, जिसमें स्पेशली देवगढ़ में जो है इनके द्वारा painting स्टाइल डेवलप की गई थी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट बताया जा रहा है कि the Deogarh sub class comprised of effects of Mewar, Marwar and Amer art of painting. तो यहाँ पे साफ कहा गया है दोस्तों कि ये जो देवगढ़ स्टाइल है, जो सब क्लास स्टाइल है, उसमें जो है आपको मेवाड़, मारवाड़ और आमेर की जो painting की स्टाइल है उसके गुण जो है देखने को मिलेंगे, जो भी उनके इफ़ेक्ट्स हैं वो भी देखने को इनमें आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा देखें दोस्तों अगर तो श्रीधर अधारे नाम से जो है, श्रीधर अधारे ये एक पर्सन थे दोस्तों, Shridhar Adhare lighten the Deogarh sub class. तो देवगढ़ सब क्लास की अगर, अगर हम कहें कि इम्पोर्टेंस थी तो वो इम्पोर्टेंस बढ़ाने में जो ब-, बहुत इम्पोर्टेंट रोल था दोस्तों वो था श्रीधर अंधारे का, ठीक है। श्रीधर अंधारे का रोल जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। The important example of Deogarh sub class are the wall painting of Ajara ki Obri and Mot Mahal, Moti Mahal, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the important examples of Deogarh sub class are the wall painting of the Ajara ki Obri and Moti Mahal, ठीक है। So in it green and yellow colour.
are primarily used. देखिए दोस्तों कलर्स की भी बड़ी इंपॉर्टेंस होती है किसी भी painting स्टाइल में, तो ये ध्यान रखना चाहिए अपने को कि ग्रीन और येलो कलर्स का जो है मिश्रण देखने को मिलता है यहाँ इस तरीके की ये जो देवगढ़ स्टाइल है उसमें। और ये श्रीधर जो अंधारे थे, श्रीधर अंधारे जो है उन्होंने देवगढ़ सब क्लास को थोड़ा सा पॉपुलर बनाया था, ठीक है, पॉपुलर किया था। जो इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल आते हैं देवगढ़ सब क्लास के, तो देवगढ़ सब क्लास के इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं कि are the wall painting of Ajara की ओबड़ी एंड मोती महल। अब देखो यहाँ पे बात हो रही है नाथद्वारा के बारे में, तो नाथद्वारा में भी एक और painting की स्टाइल थी दोस्तों, वो फेमस हुई थी, पॉपुलर हुई थी, उसका नाम है कि पिछवई painting, ठीक है, पिछवई painting बोलते हैं इसको। और that means painting of the plays of Lord Krishna on the screen of clothes. ये दो मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों, आ सकता है, बिल्कुल ध्यान रखना आप इसको, ठीक है। तो स्क्रीन ऑफ क्लोथ्स होता है kept in the back side of statue of Lord Krishna, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो ये painting स्टाइल है दोस्तों नाथद्वारा की, जिसको बोलते हैं पिछवई painting, तो जो painting होती है of the plays of Lord Krishna, तो लॉर्ड कृष्णा जो भी खेल खेलते थे तो उनके जो भी प्लेज होते थे दोस्तों उनको उनका वर्णन किया हुआ होता है इनमें, ठीक है। और on the screen of clothes kept in the back side of statue of Lord Krishna. So are the basic features of the Nathdwara sub class होता है, ठीक है। बेसिक फीचर्स होते हैं नाथद्वारा सब क्लास के जो है ये सारे बेसिक फीचर्स होते हैं। सो देयर इज सुप्रीमेसी होती है ऑफ बनाना ट्रीज़ की इन द painting. तो दोस्तों देख लो आप यहाँ पे जो है painting स्टाइल में जो बनाना ट्री होता है उसकी बड़ी इम्पोर्टेंस होती है दोस्तों। तो ये जो है इस तरीके से दोस्तों हमने ये कवर किया अब तक Mewar style of painting को। अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हमारी कोशिश होगी कि हम मारवाड़ के स्कूल ऑफ painting को जो है कवर अप करेंगे। तब तक दोस्तों आप जो है जितनी भी वीडियोज़ हैं उनको कंप्लीट कर लीजिए, ऑलरेडी बहुत काम हो चुका है दोस्तों ras के ऊपर, ठीक है। और जो है दोस्तों कोशिश यही रहेगी कि ras का मेंस एग्ज़ाम होने से पहले पहले तक आपको जितना भी कंप्लीट कंटेंट है दोस्तों ras mains से रिलेटेड वो प्रोवाइड किया जाए। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। तो दोस्तों वीडियो को अगर आपने एंड तक देखा तो उसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।